सभापति महोदय, आपने बोलने का अवसर दिया, आपको बहुत धन्यवाद। और आज Rural Development demand for grant पे मैं समर्थन के लिए खड़ा हुआ हूँ। वास्तव में 1947 के बाद और जो अनेक क्रांतिकारी जो देश के लिए खप गए, मिट गए, उनके तराने यही थे, कल्पना किए थे, बहुत अच्छे स्वप्न देखे थे, कभी वो दिन भी आएगा कि हम स्वराज देखेंगे, दायरे हिंद में फिर हिंदियों का राज देखेंगे, भूखे के पेट में आएगी पेट भर रोटी, यतीमों को न दाने दाने का मोहताज देखेंगे। और जो कल्पना लेकर के वे अपने देश के लिए समर्पित हो गए, और जब देश स्वतंत्र हुआ, जो कल्पना किए थे, जिस प्रकार की सुशासन व्यवस्था यहाँ आनी थी, स्वराज तो मिला किंतु सुराज नहीं मिला था। वास्तव में यदि देखें तो अटल जी जो गांव-गांव में प्रधानमंत्री सड़क, जिससे रूरल क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में विकास हुआ, और उसके बाद यदि एक एक बिंदु की चिंता की गई, चाहे वो स्वास्थ्य की चिंता हो, शिक्षा की चिंता हो, पेयजल की चिंता हो, सिंचाई की चिंता हो, सड़क की चिंता हो, हम सब जानते हैं कि 2014 से पहले इस देश की क्या स्थिति थी। मोदी जी के आने के बाद ये तस्वीर बदली, हम सभी जानते हैं। आज इस देश के अंदर नेता कहने में कहते थे लोग कि नेता मत कहो भाई, नेता यानी थोड़ा सा अपने आप को गिल्टी, शर्म की स्थिति आती थी। ऐसा सोचते थे कि ये नेता ना कहे, नेताजी कहने यानी किसी प्रकार की हमको चिढ़ा रहे हैं। और नेताजी एक समय में, एक जमाने में नेताजी यानी नेताजी शब्द वहीं से शुरू हुआ, सुभाष चंद्र बोस से। और सुभाष चंद्र बोस के ऊपर एक हम सब ने जो पाठ्यक्रम में एक अध्याय पढ़ा था कि नेताजी का तुलादान, और जब तुलादान होता है तो उसमें माताएं अपने कर्णफूल, अपने बाजूबंद और केवल उतना ही नहीं अपने मंगल सूत्र भी उस नेताजी के लिए उस तुला में रखे थे, और सब प्रकार से उनके समर्पण की भावना केवल नेताजी के लिए उन्होंने किया था। और नेताजी के बाद यदि देखें तो लाल बहादुर शास्त्री जी के आह्वान पर इस देश ने उनको स्वीकार किया और एक जून भोजन बंद किया था। और आज पहली बार इस देश में मोदी जी के नेतृत्व में जब उन्होंने आह्वान किया कि अपने देशवासियों के लिए कि गरीबों के घर में भी ये जो धुआं निकलता है ये बंद होनी चाहिए, ये जो बीमारी होती है माताओं को, बहनों को, इसमें कमी आनी चाहिए, बंद होनी चाहिए। और जब उज्ज्वला गैस के लिए और गैस सिलेंडर में इनको भी गैस सिलेंडर मिले, ये उनकी धारणा थी, तो लोगों ने उनके आह्वान को स्वीकार किया और 1 करोड़ से ऊपर लोगों ने अपनी सब्सिडी छोड़ी, जिसमें राजस्थान के लगभग 6.5 लाख लोगों ने छोड़ी। आज वास्तव में एक ऐसा फिर से उस कीर्तिमान को, एक उस सम्मान को स्थापित करने का यदि किसी ने और स्थान बनाया इस देश के अंदर, तो Narendra Modi जी ने बनाया। आज 1,40,000 करोड़ ये कहे कि कृषि के ऊपर देना, ये बहुत बड़ी बात है। वास्तव में कृषि संस्कृति हमारी थी। कृषि के साथ चाहे कितना भी बड़ा राजा का बेटा क्यों ना हो, चाहे वो ये कहे कि जब वे ऋषि के यहाँ जाते थे, सन्यासी के यहाँ जाते थे, तो शिष्य बन करके वो कृषि का काम किया करते थे, परीक्षाएं होती थी, वो श्रेष्ठ काम था। यानी कृषि से ऋषि और ऋषि रिसर्च किया करते थे। और आज ये यदि कहे कि आज उस कृषि के विषय में मेरे भाई यहाँ मित्रों ने भी कहा कि उत्तम खेती मध्यम बाण, अधम नौकरी भीख निदान, सबसे निम्न, यानी कहे कि वो ये नौकरी होता था। आज जब शादी ब्याह की बात आती है बेटी की, बहन की, तो कहते थे पहले कि कितना बीघा जमीन है, कितने एकड़ जमीन है। अब कहते हैं कि किस नौकरी में है, नौकरी किस प्रकार की है, फर्स्ट क्लास है, सेकंड क्लास है, नौकरी की बात। आज फिर से मोदी जी ने जिस प्रकार से खेती को महत्व दिया, वास्तव में आज स्वतंत्र भारत में ये पहली सरकार है। और आज फिर से मैं ये कहूं कि जिस प्रकार से उन्होंने महोदय किसानों के लिए और 10,000 नए किसान उत्पादक संगठन बनाए जाएंगे, इससे किसानों को आर्थिक रूप से मजबूती मिलेगी। इस बार कृषि अवसंरचना में व्यापक निवेश करेगी, आने वाले समय में किसानों की आर्थिक स्थिति से सुधरेगी। मैं केवल इतना ही कहता, मैं समेटना चाहता हूं महोदया, केवल मुझे इतना ही कहना है कि आज जब Rural Development की बात और हमारी सरकार जब कर रही है, तो छत्तीसगढ़ के अंदर जिस प्रकार से चल रहा है, यहाँ महाराष्ट्र के और कई मित्र जब बात कर रहे थे तो मैं बताना उचित समझता हूं। और इसलिए भी कि हमारे राजनांदगांव जिले में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत हितग्राहियों को भुगतान में बहुत सारी कठिनाई हो रही है, वहां बिचौलिए सब प्रकार से काम कर रहे हैं। केवल मैं इतना कहना चाहता हूं, ये चित्र है, सब प्रकार से उनके घर तोड़ दिए गए हैं, लेआउट देने के बाद, 2 किस्त देने के बाद। कृपया इसके ऊपर भी आज यहाँ सदन से मैं चाहूंगा कि कार्रवाई।
माननीय सदस्य श्री वी.के.
महोदया केवल एक मिनट में मैं समेट रहा हूं महोदया मैं समेट रहा हूं, आज गुरु पूर्णिमा का अवसर है, मैं समेट रहा हूं, गुरु पूर्णिमा का अवसर है।
है।